Good afternoon my dear students. तो आज हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, जो आप लोगों ने सुना भी होगा और आप लोग देखते भी होंगे कि आजकल कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, that is the drug abuse. तो आज का टॉपिक जो हमें रहेगा आज, that is local drug scenario. आजकल के लोग मेनली यंग जनरेशन वो ज़्यादा इफ़ेक्ट हुई है, क्योंकि जो आजकल की जनरेशन है ये बहुत ज़्यादा एडिक्टेड हुई है with the drug and substance use की। तो minister of social justice and empowerment एक सर्वे कंडक्ट हुई है कि इन्होंने चेक किया कि इस सबस्टेंस यूज़ का कितना मैग्नीट्यूड है इन इंडिया में। तो उसमें वेरियस सर्वे की गई, तो देखा गया there are alcohol in India या there are cannabis, there is opioid और there are inhalants which mainly are used in India and which in जिसमें जो इंसान है वो ज़्यादा एडिक्टेड होता है। तो अगर मैं अल्कोहल की बात करूंगा इंडिया में, तो almost 16 crore users alcohol use करते हैं, लेते हैं फॉर एन्जॉयमेंट, फॉर प्लेजर, मगर जिसमें 5.6 करोड़ जो इंडिविजुअल्स हैं जो अल्कोहल लेते हैं उनको प्रॉब्लम है, they are the problem users. और जो डिपेंडेंसी हुई है, जिनको एडिक्शन हुई है या जिनको डिपेंडेंट सिंड्रोम हुआ है, the population is 2.9 crore. उसके बाद अगर मैं कैनबिस की बात करूंगा, अगर कैनबिस इंडिया में यूज़ की बात करूंगा तो there are 3.1 crore users और 72 लाख प्रॉब्लम यूज़र्स एंड 25 लाख डिपेंडेंट यूज़र्स। उसके बाद मैं एक इम्पॉर्टेंट जो ड्रग की बात करूंगा, that is opioid use. आपने सुना होगा कि ओपियोइड जो यूज़ है उसको जो ओपियोइड लेता है इंसान, opioid produce the effect like a morphine. जैसे एक मॉर्फिन हम जब ड्रग देते हैं, जो पेशेंट की जो थॉट प्रोसेस या इसकी कॉग्निटिव प्रोसेस वो टोटली ब्लॉक हो जाती है, उसमें टोटली चेंजेस आ जाती हैं। तो इसलिए ओपियोइड को बोला जाता है कि opioid has a morphine like effect. जो ओपियोइड यूजर्स इन इंडिया हैं that is 2.3 crore users, और जो प्रॉब्लम यूजर्स हैं that is 77 lakh problem users, और उसके बाद 28 लाख डिपेंडेंट यूजर्स हैं। उसके बाद ओपियोइड की क्लासिफिकेशन की बात करूंगा, ओपियोइड में कौन-कौन से आते हैं, किस-किस कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। ओपियोइड में सबसे पहली कैटेगरी है that is natural opium alkaloids, इसमें आता है मॉर्फिन। आपने हमेशा याद नाम सुना होगा एक ड्रग की जो आजकल की यंग जनरेशन करती है, that is morphine.
<coughs> सॉरी, इससे क्या होता है, जो ये मॉर्फिन है इसकी जो, अ, अ, इसका जो, अ, एक्टिविटीज़ होती हैं, इसकी जो फिजिकल एक्टिविटीज़ हैं, उसकी जो मेंटल एक्टिविटी है वो इंक्रीज़ हो जाती हैं। तो इसलिए इसमें नेचुरल ओपियम एल्कलॉइड्स में ड्रग आता है that is morphine and second is codeine. उसके बाद सेकंड कैटेगरी इसकी है that is semi synthetic. Semi synthetic में एक ड्रग आता है that is called as diacetyl morphine. और उसके बाद सिंथेटिक ओपियाइड्स में ड्रग आता है that is called as pethidine और फेंटानिल। तो these are the classification of opioid user. First is the natural opium alkaloids, second is the semi synthetic और third one is the synthetic opioids. Okay, तो these were the classification of this opioids. उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट की बात करूंगा जो यूज होते हैं as a substance abuse, that is the inhalants. Inhalants का मतलब ये होता है कि जब इंसान दे ये लेता है एज अ स्मेल, ये स्मेल लेता है इन सबस्टेंस को, जिसकी वजह से इसको एक इफेक्ट पड़ जाता है बॉडी पे। तो इनहेलेंट यूज़ कितने करते हैं इंडिया में? 77 लाख यूजर्स, अ, अ, 77 लाख टोटल यूजर्स हैं, twenty twenty two lakh problem users हैं, इन 8.5 लाख डिपेंडेंट यूजर्स हैं। तो अब इन इनहेलेंट्स में क्या क्या आते हैं? There is the solvents, there is the aerosols, there is the gases and there is the nitrates. तो अब हम देखेंगे सॉल्वेंट्स में कौन कौन सा इनहेलेंट यूज होता है। इनहेलेंट अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूँगा, इनहेलेंट वो चीज़ होता है जिसको हम सूंघते हैं और that produced effect हमारे बॉडी पे। तो इस सॉल्वेंट में फर्स्ट जो आता है that is paint thinners और रिमूव्स, रिमूवर्स। उसके बाद जो ड्राई क्लीनिंग फ्लूइड्स अगर आपने देखे होंगे तो उसको भी आपको स्मेल आती हैं, यू, अ, आपको स्मेल को बहुत अच्छी लगती है। उस स्मेल को जब अच्छी लगती है तो पेशेंट can be या individual can be addicted with that smell. और उसके बाद there are the, अ, जो आप, अ, करेक्शन पेन्स यूज़ करते हो तो उसकी भी स्मेल बहुत अच्छी होती है। मार्कअप फ्लूइड्स या कंटैक्ट क्लीनर्स जो भी होते हैं, they are the, uh, inhalants which comes under the category of solvents. उसके बाद एरोसॉल्स क्या होते हैं, जो फॉर एग्जांपल स्प्रेज हम यूज़ करते हैं, डिओड्रेंट यूज़ करते हैं, हेयर स्प्रेज यूज़ करते हैं, या जितने जो वेजिटेबल ऑयल स्प्रेज है वो यूज़ करते हैं, तो उन वजह से, इनकी वजह से भी एक इंसान को एडिक्शन या इंसान को भी एक, अ, एडिक्शन प्रॉब्लम या डिपेंडेंसी प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद है गैसेस। गैसेस में कौन कौन सा गैस है जिनकी वजह से डिपेंडेंट प्रॉब्लम हो सक-, हो सकती है। First one is butane lighters या प्रोपेन टैंक्स या विपिड क्रीम्स या एरोसॉल्स और डिस्पेंसर्स या कूलिंग सिस्टम फ्लूइड्स या ईथर क्लोरोफॉर्म या हेलोथेन या नाइट्रस ऑक्साइड। वो these gases have a dependency effect या these gases have a addictive effect. उसके बाद मैं नाइट्रेट्स की बात करूंगा। नाइट्रेट्स में कौन कौन सा आता है? There is a video and audio head cleaner, air fresheners या leather cleaner, liquid aroma, amyl nitrate, butyl nitrate या क्लोरोहेक्साइल नाइट्रेट। Go these nitrates also have a addiction effect and these nitrates also have a dependency effect जिन इन जो इनहेलेंट्स हैं, if any individual can get involved in these inhalants, so he or she can be addicted, he or she can have a dependency effect of the substance use. Okay, उसके बाद मैं बात करूंगा प्रिविलेंस ऑफ अल्कोहल की। जो है jammu and kashmir की जो सर्वे की गई है that was 10 to 75 years की सर्वे है। तो jammu kashmir में देखा गया है कि जो अल्कोहल लेते हैं that is 3.5%, जो कैनबिस या जिसको हम बोलते हैं चरस या गांजा that is 0.7%, या ओपियोइड यूजर्स जिसमें हीरोइन आता है या स्मैक आता है that is 1.50%, या सीडेटिव्स उसमें वो परसेंटेज है 0.29%, इनहेलेंट जो मैंने अभी बात की जिसमें सॉल्वेंट्स आते हैं, एरोसोल्स आते हैं, गैसेस आते हैं या नाइट्रेट्स आते हैं, and inhalants use is 2.09%। और उसके बाद इंजेक्टिंग ड्रग यूज़र जो आजकल की जनरेशन यूज़ करती है, जो आजकल की जनरेशन लेती है, मेनली जो आजकल की जनरेशन जो ड्रग्स लेते हैं that is in injected form and the percentage is 25,098. और this was some prevalence, this was some data which were collected in 2019 and, uh, इसमें क्या देखा गया है कि किस सबस्टेंस की कितनी परसेंटेज है, कितने लोग यूज करते हैं। तो majority of is that is the alcohol, that means J and K में ज़्यादा लोग अल्कोहल लेते हैं। क्लियर? तो this was the prevalence of this substance use. उसके बाद if a person is taking a drug, a patient, a person is getting addicted with the drug, या patient have a dependency effect, तो उसके लिए एक ट्रीटमेंट दिया जाता है, उसके लिए ट्रीटमेंट सर्विसेज अवेलेबल हैं। ये गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने, ने भी अवेलेबल किए हैं ट्रीटमेंट सर्विसेज। तो a person who can, uh, want to withdraw from this, uh, substance use, he or she can avail the treatment services. तो अगर मैं ट्रीटमेंट सर्विस की, uh, बात करूंगा, अवेलेबिलिटी ऑफ ट्रीटमेंट सर्विसेज क्या है, ऑलमोस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 400 इंटीग्रेटेड रिहेबिलिटेशन सेंटर्स लगाए हैं। जो भी पेशेंट या जो भी इंडिविजुअल एडिक्टेड हुआ है ड्रग का, तो उसको, उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने integrated rehabilitation centre for, uh, centre लगाए हैं। टोटल 400 सेंटर्स हैं। इवन कि आप देखते हो कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में भी डी एडिक्शन विंग्स हैं, जो आप रिसेंटली जितने भी आजकल के आजकल जो पोस्ट एडवर्टाइजमेंट होती हैं that is the de addiction wings. उसके बाद पुलिस डिपार्टमेंट भी रन कर रहा है एडिक्शन सेंटर्स, पुलिस डिपार्टमेंट भी रन कर रहा है these centers to, uh, to crush the menace of the substance use. उसके बाद प्राइवेट डी एडिक्शन सेंटर्स हैं, प्राइवेट डी एडिक्शन सेंटर्स, um, भी हैं जो, uh, ट्राई करते हैं, जो रन करते हैं फॉर the prevention या protection of the substance abuse. उसके बाद क्या हुआ है, that is the under national plan of drug demand reduction, जो, uh, वेरियस डिस्ट्रिक्ट्स, uh, नोटिफाई किए गए हैं, वेरियस डिस्ट्रिक्ट्स देखे गए हैं, जिसमें, uh, मोस्ट 10 वल्नरेबल डिस्ट्रिक्ट्स, देखे गए हैं जिनमें ये सबस्टेंस अब्यूज़ ज़्यादा हैं। The district is Rajouri, Poonch, Doda, Kishtwar, Anantnag, Bandipora, Budgam, Kulgam, Pulwama and Shopian. वो these were the ten districts who are most vulnerable to the substance use, जहाँ पे सबस्टेंस यूज़ ज़्यादा होता है इनको आइडेंटिफाई किया गया है। उसके बाद क्या हुआ in to crush this menace of the substance use, तो National Action Plan of Drug Demand Reduction N A P D D R, इसने इन टेन डिस्ट्रिक्ट्स में जो मोस्ट वनरेबल डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनमें एडिक्शन सेंटर्स लगाए गए ताकि जो ये जहाँ पे ये ज़्यादा एडिक्शन हुई है इनको ये हम डिक्रीज़ करेंगे, ये सबस्टेंस यूज़ डिक्रीज़ करेंगे। तो रेस्ट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट्स जितने भी रहते हैं they will there will be a de-addiction centres till twenty twenty four. ये सारे डिस्ट्रिक्ट्स कवर किए जाएंगे, इनमें डी एडिक्शन सेंटर्स लगाए जाएंगे ताकि जो ये ड्रग मिनेस है या सबस्टेंस अब्यूज़ हैं it will get reduced. उसके अलावा there are A T F centres have been established, A T F A T F centres लगाए गए, एडिक्शन ट्रीटमेंट फैसिलिटी सेंटर्स लगाए गए and these centres are in collaboration with the All India Institute of Medical Sciences and Ministry of Social Justice and Empowerment. और हर किसी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में every district hospital will get a A T F centre ताकि एट डिस्ट्रिक्ट लेवल या इवन एट स्टेट लेवल ये सेंटर्स वर्क करेंगे। वर्क इसलिए करेंगे ताकि जितने भी सबस्टेंस यूज इंडिविजुअल्स हैं या जितने भी डिपेंडेंसी सबस्टेंस की हुई है ये डिक्रीज हो जाए, ये कम हो जाए। जो ऑलरेडी कुछ सेंटर्स लगाए गए हैं, there are the A T F centres in Pulwama, there is the A T F centre in Budgam, there is the A T F centre in Shopian and Bandipora, Kulgam. इनमें ये चीज़ें, ये सेंटर्स लगाए गए ताकि जितनी भी ड्रग मिनेस हैं it will get decreased, it will get terminated. तो this was all about from the today's topic. जो नेक्स्ट पोर्शन है वो हम कल करेंगे। तो उसमें क्या आएगा, हम उसमें मिथ्स पढ़ेंगे कि सबस्टेंस अब्यूज़ के मिथ्स क्या है और इसका ट्रीटमेंट क्या है, how we we will decrease the substance abuse, how you will treat the substance abuse. तो आज के टॉपिक में इतना ही है। I hope आपको ये अंडरस्टैंड हुआ होगा। तो।